क्रॉप प्रडॉक्शन & Management हम पढ़ने वाले हैं कि क्रॉप्स क्या होती है क्रॉप्स को कैसे प्रडूज किया जाता है और उनका मेंटेनिंस और मैंजमेंट कैसे होता है जो major topics हम cover करने वाले हैं वे रहेंगे introduction, crops क्या हैं, कौनसी different type की crops हैं, उन्हें किस तरह से उगाया और actually store किया जाता है आगे हम पढ़ने वाले हैं types of crop में, ruby crop और खरीफ crop के बारे में वे कौनसी crops हैं जो इन दोनों categories में fall करती है हमारा अगला topic रहेगा agricultural practices agricultural practices में sub topics रहते हैं preparation of soil, जब भी कोई crop को हम grow करते हैं जो उस grow करने के पहले हमें क्या-क्या steps हैं जिने follow करना पड़ता है जिसे पहली है preparation of soil, हमें soil को prepare करना पड़ता है ताकि हम वहाँ पर crop को sow कर सके next is agricultural implements, जब भी हम agriculture करना चाहते हैं या crop production करना चाहते हैं तो हमें different types of agricultural implements या यू कहें कि tools को use करना पड़ता है हम agricultural implements में उन सभी tools के बारे में details में पड़ने वाले हैं sowing, sowing means आप beach जो लगाते हैं वो beach को किस तरह से sow किया जाता है या कौन सी beach हमारी crop production के लिए जादा beneficial रहती है हमारे अगले topic addition of manure and fertilizer में हम पढ़ने वाले हैं कि हमें manure और fertilizers को क्यों add करना पड़ता है क्या difference है जो manure को fertilizer से differ या अलग बनाता है हमारा अगला topic रहेगा irrigation irrigation किस तरह से बहुत जादा important part रहता है हमारी crop production में कौन सी different types की irrigation methods या systems हैं जिने हम follow करते हैं इसके बाद में हमारा topic रहेगा protection from weeds weeds are the unwanted plants yes आपने देखा है कि कभी भी कुछ ऐसे plants उख जाते हैं जो हमारी काम की नहीं रहते हैं जो useful नहीं रहते हैं वो कहलाते हैं weeds और हम कैसे अपनी crop को इन weeds से बचा सकते हैं हमारा next topic रहेगा harvesting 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 एक simple process है जिसमें की crop से grains का conversion होता है या यूं कहें हमारी crop से grains निकाले जाते हैं इस harvesting के बाद हमें threshing और benowing की process भी follow करनी पड़ती है और final step रहती है हमारी storage storage means simply जिस तरह से आपकी mother घर में different cereals और grains को store करके रखती हैं सभी grains को store करने की different different practices रहती हैं अलग-अलग तरह से उन्हें store किया जाता है बिल्कुल उसी तरह से हम अपने storage topic में पढ़ने वाले हैं कि क्या जरूरत रहती है कि हम अपनी crops को properly store करें क्या होगा अगर हम अपनी crops को properly store नहीं करते हैं और किस तरह से हम अपनी crops को एक longer time के लिए healthy और अच्छी crop बना करके या grain बना करके रख सकते हैं। हमरा last topic इस chapter का रहने वाला है Animal Husbandry. Animal Husbandry में हम पढ़ने वाले हैं कि different animals को किस तरह से उनकी care की जाती है, उन्हें feed किया जाता है और उनकी breeding की जाती है क्योंकि वो हमें different purposes या uses के लिए useful रहते हैं। और Animal Husbandry में ही हम पढ़ने वाले हैं कि किस तरह से different animals को different categories में divide भी किया जाता है।